हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक नई वीडियो में। दोस्तों 160 सीसी में सात बाइक्स आती हैं, पर दोस्तों आपको पता है कि कौन सी बाइक में आपको ज़्यादा फीचर्स मिलेगा? तो चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ। hero xtreme 160 R और टीवीएस की तरफ से दो बाइक आता है, Apache R T R one sixty four V और R T R one sixty two V. इन तीनों बाइकों में आपको सबसे ज़्यादा फीचर्स मिलेगा। हालांकि 160 सीसी में कई सारी बाइक देखने को मिल जाता है, जैसे कि बजाज की तरफ से दो बाइक आता है, पल्सर एन एस वन सिक्सटी और पल्सर एन वन सिक्सटी। इसके अलावा होंडा की तरफ से भी दो बाइक देखने को मिलता है, एक्स ब्लेड और यूनिकॉर्न। पर इन चारों बाइकों में आपको ज़्यादा फीचर्स नहीं मिलेगा कंपेयर टू इन तीनों बाइकों के मुकाबले। तो दोस्तों इस वीडियो में hero xtreme 160 R और T V S Apache R T R one sixty two V को फुली कंपेयर करेंगे। यहाँ पर दोस्तों इस वीडियो में T V S Apache R T R one sixty four V की कंपेयर नहीं करेंगे, क्योंकि ये बाइक थोड़ी सी महंगी है। और ये R T R one sixty two V और hero xtreme 160 R की बात करें तो ये बाइक आपको लगभग एक लाख पैंतालीस हज़ार, एक लाख पचास हज़ार तक की on road price आपको मिल जाएगा, जबकि वन सिक्सटी फोर भी थोड़ी सी महंगी आती है। यदि दोस्तों आप ये दोनों बाइकों को लेकर कंफ्यूज हैं, T V S Apache R T R one sixty two V खरीदें या फिर xtreme 160 R खरीदें, तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है। इस वीडियो के माध्यम से आपको सभी कुछ जानकारी देखने को मिल जाएगा कि कौन से पर्पज़ से आपको कौन सी बाइक खरीदनी चाहिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा, शुरुआत करते हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, यदि आप फैमिली राइडिंग के लिए बाइक लेना चाहते हैं, जैसे कि पीछे महिलाएँ बच्चे बैठाना चाहते हैं, तो आपके लिए परफेक्ट रहेगा T V S Apache R T R one sixty two V. इसमें सिंगल सीट मिलता है, फ्लैट सीट देखने को मिलता है। हालांकि सिंगल सीट आपको एक्सट्रीम में भी मिलेगा, पर इसकी जो सीट है थोड़ी सी पिलियन सीट ऊंची है। तो फैमिली राइडिंग के लिए यानी कि पीछे महिलाएं बच्चे बैठाने के लिए अपाचे एक परफेक्ट बाइक है। इसकी सीटिंग पोजीशन भी ज़्यादा एग्रेसिव नहीं है कंपेयर टू एक्सट्रीम के मुकाबले। इसके अलावा टी वी एस अपाचे में पीछे डुअल सस्पेंशन मिलता है, जबकि hero xtreme 160 R में पीछे सिंगल सस्पेंशन मिलता है, यानी कि मोनोशॉक सस्पेंशन मिलता है। लाइट्स की बात करें तो अपाचे की पहले बात करते हैं तो इसमें आपको एलईडी हेडलैम्प मिल जाएगा, एलईडी पोजीशन लैम्प देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा एलईडी टेल लैम्प देखने को मिलेगा और जो विंकर्स है वो आपको बल्ब मिलेगा। और यहीं पे एक्सट्रीम की बात करते हैं तो इसमें आपको फुली एलईडी सेटअप देखने को मिल जाएगा, जैसे कि एलईडी हेडलैम्प मिल जाएगा, एलईडी टेल लैम्प मिल जाएगा और इस बाइक में विंकर्स भी आपको एलईडी मिलेगा। इसके अलावा लुकिंग की बात करते हैं, डिजाइनिंग की बात करते हैं तो यहाँ पे दोस्तों लुकिंग डिजाइनिंग अपना अपना व्यक्तिगत पसंद होता है। किसी को अपाचे पसंद आ सकता है, किसी को xtreme 160 R पसंद आ सकता है। एक्सट्रीम की बात करें तो फ्रंट में नेकेड लुक देखने को मिलता है, जैसे कि आप देख सकते हैं फ्रंट में वाइजर नहीं मिलेगा, जबकि अपाचे में फ्रंट में वाइजर देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बैक लुक की बात करते हैं तो बैक लुक देख सकते हैं दोनों बाइकों की कुछ इस तरह का है। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं डिजाइनिंग किसकी अच्छी लगती है, कमेंट करके हमें आप बता सकते हैं। वैसे दोस्तों मैं अपना व्यक्तिगत बताऊं तो अपाचे का डिजाइनिंग मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। एक्सट्रीम की बात करें तो दोस्तों इस बाइक की थोड़ा सा जो डिजाइनिंग है मुझे उतनी अच्छी नहीं लगती है, थोड़ा सा मोटा टाइप का लगता है। तो यहाँ पे जो शार्प लुक अच्छी लुक देखने को मिलता है अपाचे में, इसके बारे में दोस्तों क्या ख्याल है कमेंट करके हमें आप बता सकते हैं।
चलिए दोस्तों, अब आगे बात करते हैं दोनों बाइकों की इंजन परफॉर्मेंस की, कौन सी बाइक में आपको ज़्यादा पावरफुल इंजन मिलेगा। तो अपाचे की बात करें तो इसमें आपको एक सौ उनसठ दशमलव सात सीसी का इंजन मिलता है, एयर कूल इंजन है, टू वाल्व वाली इंजन है। इसमें रेस ट्यून फ्यूल इंजेक्शन इस बाइक में लगाया गया है। इसमें पावर और टॉर्क की बात करें तो दोस्तों इसमें आपको कई सारा मोड देखने को मिल जाता है। जो सबसे ज़्यादा पावर निकालता है स्पोर्ट मोड में, जो कि मैक्सिमम पावर निकालती है sixteen point zero four P S की और मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करती है thirteen point eight five N M का। एक्सट्रीम की बात करें तो इसमें एक सौ तिरसठ सीसी का इंजन लगाया गया है। ये बाइक भी एयर कूल इंजन के साथ आता है। टू वाल्व एक्सेस टेक्नोलॉजी का फ्यूल इंजेक्शन इस बाइक में भी लगाया गया है। मैक्सिमम पावर निकालती है फिफ्टीन पॉइंट टू पी एस की, मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करती है फोर्टीन एन एम का। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं थोड़ा सा पावर ज़्यादा मिलता है अपाचे में, जो कि इस बाइक में टॉप स्पीड लगभग 130 तक की चली जाती है। एक्सट्रीम की बात करें तो इस बाइक में टॉप स्पीड लगभग 125 तक की रहने वाली है। इनिशियल पिकअप के मामले में भी दोस्तों अपाचे काफ़ी आगे रहने वाला है, क्योंकि इसमें आपको ओवर स्क्वायर इंजन देखने को मिलता है। दोनों बाइकों की माइलेज की बात करें तो दोनों ही बाइकों में लगभग 45 के एम पी एल तक की माइलेज मिल सकती है, यदि आप सही से चलाएंगे और इकोनॉमी जोन में चलाएंगे तो। चलिए दोस्तों अब आगे बात करते हैं दोनों बाइकों की फीचर्स की। अपाचे की बात करें तो इस बाइक में सिंगल चैनल एबीएस लगाया गया है with super moto dual petal disc brake मिल जाएगा। और एक्सट्रीम की बात करें तो इस बाइक में भी आपको सिंगल चैनल एबीएस मिलेगा विथ पेटल डिस्क इसमें भी मिलेगा। अपाचे में जीटीटी टेक्नोलॉजी मिल जाएगा, जबकि एक्सट्रीम की बात करें तो इसमें आपको ऑटो सेल टेक्नोलॉजी मिलेगा। यहाँ पे दोस्तों टेक्नोलॉजी का नाम अलग अलग है, लेकिन आपको काम एक ही जैसा करने वाला है। जैसे कि बिना थ्रोटल घुमाए पहले गियर पे होंगे तो पाँच से सात किलोमीटर के प्रति घंटा के हिसाब से चलेगी बाइक, दूसरे पे बारह से तेरह और तीसरे पे सत्रह से अठारह किलोमीटर के प्रति घंटा के हिसाब से चलती है ये बाइक। अपाचे में राइड मोड मिल जाएगा, जो कि दोस्तों अपने ट्रैफिक अकॉर्डिंग राइड को सेलेक्ट करके चला सकते हैं। और यहीं पे एक्सट्रीम की बात करें तो इसमें आपको कोई भी राइड मोड देखने को नहीं मिलता है। अपाचे में A H O L E D headlamp with L E D position lamp देखने को मिल जाएगा। और एक्सट्रीम की बात करें तो इसमें भी आपको एल ई डी हेडलैम्प और एल ई डी विंकर्स देखने को मिल जाएगा। अपाचे की टायर की बात करें तो फ्रंट में 90 बाई नाइन्टी और रियर में वन टेन बाई एट्टी का ट्यूबलेस टायर मिलेगा। और इस बाइक में 120 एम एम का भी पीछे का टायर का ऑप्शन देखने को मिलता है। एक्सट्रीम की बात करें तो इसमें आपको फ्रंट में हंड्रेड बाई एट्टी और रियर में वन थर्टी बाई सेवेंटी का ट्यूबलेस टायर मिलेगा। अपाचे में रिमोरा का टायर देखने को मिलेगा, जबकि एक्सट्रीम में आपको रेडियल टायर देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं आगे और पीछे चौड़ा टायर देखने को मिलता है extreme 160 आर में, जो कि स्टेबिलिटी और अच्छी खासी ग्रिप मिलने वाली है। यहाँ पर टायर के मामले में थोड़ा सा अपाचे पीछे रहता है। ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो अपाचे में 180 mm का ग्राउंड क्लियरेंस है, जबकि एक्सट्रीम में एक सौ सड़सठ mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है। यानी यानी कि दोस्तों थोड़ा सा खराब रास्ते पे भी अपाचे को ले जाकर चला सकते हैं, यानी कि ऊंचे ब्रेकर पे भी नीचे से टकराने का कम चांस रहेगा अपाचे में, जबकि एक्सट्रीम में थोड़ा सा चांस रहेगा, फिर भी एक सौ सड़सठ एम एम कम नहीं है, इसमें भी काफ़ी ज़्यादा ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिलता है।
सीट हाइट की बात करें तो दोनों ही बाइकों में 790 mm सीट हाइट है, जो कि शॉर्ट राइडर या फिर लॉन्ग राइडर के लिए दोनों के लिए कंफर्टेबल रहने वाला है। वजन की बात करें तो दोनों ही बाइकों में काफ़ी लाइट वेट देखने को मिलता है, जो कि आपको अच्छी खासी माइलेज देखने को मिल जाएगा। Xtreme 160R में हज़ार लाइट मिल जाता है, यानी कि पार्किंग लाइट जिसे कहते हैं, चारों लाइट एक साथ जला सकते हैं, जबकि अपाचे में ये चीज़ आपको देखने को नहीं मिलता है। चलिए दोस्तों, अब आगे बात करते हैं दोनों बाइकों की मीटर कंसोल की। अपाचे की बात करें तो इसमें आपको फुली डिजिटल मीटर देखने को मिल जाएगा विथ ब्लूटूथ कनेक्टिविटी देखने को मिल जाएगा। इन्फॉर्मेशन की बात करें तो कॉल एसएमएस का अलर्ट मिल जाएगा, नेविगेशन ले सकते हैं, इसके अलावा रेस टेलीमेट्री देख सकते हैं, low fuel warning and assist, यानी कि दोस्तों अगर आपके बाइक में फ्यूल कम होता है तो ये वार्निंग भी देगा, इसके अलावा नज़दीकी पेट्रोल पंप का सजेशन भी करेगा। इसके अलावा इसमें आपको लीन एंगल मोड देखने को मिल जाता है, क्रैश अलर्ट देखने को मिल जाता है, यानी कि दोस्तों आपकी बाइक गिरती है तो आपके साथी को नोटिफिकेशन चला जाएगा कि ये आपका साथी गिर गया है, यानी कि एक्सीडेंट हो गया है, तो एक अच्छी सेफ्टी फीचर दिया गया है। इसके अलावा इस बाइक में gear position indicator, average indicator, lap timer, top speed recorder, तो अच्छे खासे इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाता है T V S Apache R T R one sixty two V में। और यहीं पे xtreme 160R की बात करें तो इस बाइक में भी फुली एल सी डी कंसोल देखने को मिल जाता है विथ ब्लूटूथ कनेक्टिविटी इस बाइक में भी देखने को मिलेगा। कॉल एसएमएस का अलर्ट इसमें देखने को मिल जाएगा, नेविगेशन मिल जाएगा, इसके अलावा लो ऑयल इंडिकेटर वगैरह देखने को मिल जाता है। और इस बाइक में आपको थोड़ा सा सेफ्टी फीचर्स ज़्यादा दिया गया है, जैसे कि इसमें आपको टो अलर्ट मिल जाएगा, टोपल अलर्ट मिलेगा, ड्राइविंग स्कोर देखने को मिल जाता है, जियो फेंस अलर्ट मिल जाएगा, हीरो लिक्विड देखने को मिल जाएगा, ट्रिप एनालिसिस मिल जाता है, व्हीकल स्टार्ट अलर्ट देखने को मिल जाता है, स्पीड अलर्ट, लाइव ट्रैकिंग, तो काफ़ी सारा इन्फॉर्मेशन देखने को मिलता है hero xtreme 160R में, जो कि स्टेल्थ एडिशन है, उनमें आपको काफ़ी सारा इन्फॉर्मेशन देखने को मिलता है, जो कि दोस्तों काफ़ी सेफ्टी फीचर्स है। जैसे कि व्हीकल स्टार्ट अलर्ट, यानी कि दोस्तों आपकी बाइक के साथ कोई छेड़छाड़ कर रहा है, चाबी उल्टा सीधा लगाने की कोशिश कर रहा है, तो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर इन्फॉर्मेशन चला जाएगा। इसके अलावा लाइव ट्रैकिंग भी कर सकता है। यदि आपकी बाइक को कोई ले जाता है तो आप देख सकते हैं कि आपकी बाइक अभी किस सिटी में और कहाँ किस रोड पर चल रही है। इसके अलावा ट्रिप एनालिसिस भी देख सकते हैं। तो काफ़ी सारा फीचर्स देखने को मिल जाता है xtreme 160R में। तो यहाँ पर दोस्तों दोनों कंपनी का अपना अपना फीचर्स है, हीरो की अपनी फीचर्स है और टीवीएस की अपनी फीचर्स है। तो फीचर्स के अकॉर्डिंग भी देख सकते हैं कौन सी बाइक आपके लिए परफेक्ट रहने वाला है। इसके अलावा hero xtreme 160R की बात करें तो इस बाइक में यूएसबी चार्जर मिल जाएगा, जो कि अपाचे में नहीं मिलेगा। किक स्टार्ट ऑप्शन देखने को मिल जाता है hero xtreme 160R में, जो कि आपको अपाचे में किक का ऑप्शन नहीं है, आपको सिर्फ सेल्फ स्टार्टर मिलेगा। इसमें आपको पीछे मोनोशॉक सस्पेंशन मिलता है। इसमें आपको नुकल गार्ड देखने को मिल जाएगा, जो कि दोस्तों आपकी हाथ की काफ़ी सेफ्टी बढ़ जाता है। तो दोस्तों मुझे लगता है कि थोड़ा सा xtreme 160R में थोड़ा सा ज़्यादा फीचर्स है कंपेयर टू अपाचे के मुकाबले। फिर भी दोस्तों देख सकते हैं आपको कौन सी बाइक आपके हिसाब से अच्छा लगता है उसे आप खरीद सकते हैं। डिजाइनिंग लुक के साथ जाना चाहते हैं, यानी कि अगर जो दोस्तों ज़्यादा टॉप स्पीड और पावरफुल इंजन के साथ जाना चाहेंगे तो आपके लिए परफेक्ट रहेगा Apache R T R one sixty two V. इस बाइक में आपको सिंगल सीट मिलता है, जो कि फैमिली राइडिंग के लिए काफ़ी कंफर्टेबल रहेगा।
और यहाँ पे दोस्तों एक्सट्रीम की बात करें तो यहाँ पे दोस्तों जैसे कि मैं पहले बताया हूँ, इस बाइक की थोड़ी सी डिजाइनिंग उतना अच्छा लगता नहीं है, इस वजह से दोस्तों बहुत से लोग इस बाइक को अवॉइड करते हैं। हालांकि इस बाइक में आपको ज़्यादा फीचर्स देखने को मिलता है। तो दोस्तों देख सकते हैं आप अपने अकॉर्डिंग। फिलहाल दोस्तों बात करते हैं दोनों बाइकों की प्राइस की, कितना डिफरेंस है प्राइस के मामले में। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले Apache R T R one sixty two V की बात करें तो ये आपको तीन वेरिएंट में मिलता है। इसमें आपको सिंगल डिस्क, डुअल डिस्क और, और ब्लूटूथ कनेक्टिविटी वाला देखने को मिलेगा। यदि आप सिंगल डिस्क लेते हैं तो इसका on road price लगभग एक लाख चालीस हज़ार, एक लाख इकतालीस हज़ार तक का जा सकता है। डुअल डिस्क लेंगे तो एक लाख चवालीस हज़ार और ब्लूटूथ वाला लेंगे तो एक लाख अड़तालीस हज़ार, एक लाख पचास हज़ार तक की on road price आपको ये बाइक पड़ने वाली है। Hero Xtreme one sixty R की बात करें तो ये बाइक आपको चार वेरिएंट में मिलेगा, single disc, dual disc, stealth edition और स्टेल्थ एडिशन 2.0। यदि आप सिंगल डिस्क में लेते हैं तो इसका on road price लगभग एक लाख चालीस हज़ार पड़ने वाला है। डुअल डिस्क एक सौ चौवालीस हज़ार, स्टेल्थ एडिशन लेते हैं तो एक लाख पैंतालीस हज़ार और स्टेल्थ एडिशन में 2.0 लेते हैं तो इसका on road price लगभग एक लाख तिरपन हज़ार देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे दोस्तों जो hero xtreme 160R में जो ज़्यादा फीचर्स बताया हूँ, जो कि ज़्यादा सेफ्टी फीचर्स आ रहा है, स्टेल्थ एडिशन 2.0 में देखने को मिलेगा इतना ज़्यादा फीचर्स। बाकी बात जो एक लाख चालीस हज़ार, एक लाख चौवालीस हज़ार में आपको ये सारा फीचर्स नहीं मिलेगा, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी नहीं मिलेगा। इसी तरह से जो tvs apache में एक लाख चालीस हज़ार, एक लाख चौवालीस हज़ार का जो सिंगल डिस्क और डुअल डिस्क आ रहा है, उनमें आपको ब्लूटूथ नहीं मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी वाले में मिलेगा, जो कि जो कि एक लाख अड़तालीस हज़ार, एक लाख पचास हज़ार तक का पड़ सकता है। तो यहाँ पर दोस्तों देखा जाए तो प्राइस के मामले में ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं है। xtreme 160R में जो स्टेल्थ एडिशन 2.0 है थोड़ा सा चार से पाँच हज़ार रुपये महंगा कह सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों फीचर्स भी आपको इस बाइक में ज़्यादा देखने को मिलता है। तो दोस्तों आप कौन सी बाइक लेना चाहेंगे, hero xtreme 160R या फिर tvs apache RTR 162 V? Comment करके हमें ज़रूर बताएगा। अगर ये वीडियो और ये comparison आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए दिल से धन्यवाद। Thank you. जय हिंद।